नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel chikitsha tatwavigyan में। दोस्तों, आज जानते हैं निमोनिया के असरकारक घरेलू उपचार। सबसे पहले तो यह जानते हैं कि निमोनिया क्या है। जब किसी कारण से फेफड़े में सूजन आ जाती है तो उसे निमोनिया कहते हैं। निमोनिया रोग में केवल एक ही फेफड़ा सूजता है, लेकिन जब किसी कारण से दोनों फेफड़ों में सूजन आ जाती है तो उसे डबल निमोनिया कहते हैं। फेफड़ों की सूजन को ही फुफ्फुस प्रदाह या निमोनिया कहते हैं। इस रोग में फेफड़े सूज कर सख्त और कठोर हो जाते हैं। छोटे बच्चों में होने वाला यही रोग डब्बा रोग अर्थात पसली चलना चलना कहलाता है। यह रोग सन्निपात ज्वर की ही एक अवस्था है। दोस्तों, जानते हैं निमोनिया के क्या कारण है जिससे हो जाता है। निमोनिया का रोग मौसम बदलने, ज़्यादा मेहनत करने, ज़्यादा ठंडा पानी पीने, ठंडी हवा में रहने और खाने से ज़्यादातर ठंडी चीज़ों का सेवन करने आदि कारणों से होता है। कुछ चिकित्सकों का मानना है कि यह रोग किसी विशेष कीटाणु के कारण उत्पन्न होता है। इस रोग का उपचार तुरंत ना होने पर यह जानलेवा भी हो सकता है। तो दोस्तों, जानते हैं इस निमोनिया के लक्षण क्या है। निमोनिया रोग से पीड़ित रोगी को पहले ठंड लगती है और फिर बुखार आ जाता है। रोगी की आंख व चेहरा लाल होता है, बहुत ज़्यादा प्यास लगती है, जीभ मैली हो जाती है, सिर दर्द होता है, भूख कम लगती है, सूखी खांसी के दौरे पड़ते रहते हैं, छाती बहुत गर्म हो जाती है, सांस लेने में परेशानी होती है तथा फेफड़े गलने लगते हैं। यह एक कठिन व फैलने वाला रोग है। इस रोग में जब बुखार बहुत तेज होता है तो खांसी के साथ रोगी की पसलियों में भी दर्द होता है। निमोनिया रोग से पीड़ित रोगी की छाती में कफ जमा हो जाता है और दम फूलने लगता है। सांस लेते समय छाती में कफ की आवाज़ आती रहती है। पसलियों के निचले हिस्से में गड्ढा पड़ने लगता है, आंखें चढ़ जाती है, चेहरा फीका पड़ जाता है, रोगी की बड़ी बेचैनी होती है, होठ नीले पड़ जाते हैं, पसलियों में दर्द होता रहता है और जीभ सूख कर काली पड़ जाती है। तो दोस्तों, ये बात ज़रूर जानिए कि निमोनिया में हमें क्या परहेज करना चाहिए। निमोनिया के रोग में जल्दी पचने वाली चीज़ें खानी चाहिए और पूरा आराम करना चाहिए। भोजन में परवल, तोरई, करेला, सेब, अनार, पालक तथा कुल्थी का रस सेवन करना चाहिए। जौ या गेहूं की रोटी ही खानी चाहिए। दोपहर के समय गाय के दूध में अदरक डालकर पीना चाहिए। पानी को उबाल कर रख कर ठंडा करके घूट घूट पीना चाहिए। खाने के बाद आठ से दस कदम जरूर चलना चाहिए। चिकनाई वाले पदार्थ जैसे घी, तेल का सेवन नहीं करना चाहिए।
कसरत, शारीरिक या दिमागी मेहनत, मैथुन, ठंडे पानी का सेवन, क्रोध, दिन में सोना, दूध तथा दूध से बने गरिष्ठ पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए। खटाई, पीठी तथा मैदे की मिठाई, तरबूज, मांस, मछली का पान का सेवन नहीं करना चाहिए। निमोनिया का घरेलू और Ayurvedic उपचार अब जानते हैं कि इसका हम कैसे घरेलू उपचार करके ठीक हो सकते हैं। तो मैं आपको आज एक उपचार नहीं बल्कि कम से कम दस उपचार बताऊंगी। उसमें से किसी भी एक उपचार को अपनाकर आप निमोनिया से पूरी तरह ठीक हो सकते हैं। तो पहला उपचार है पुदीना का ताज़ा रस शहद के साथ मिलाकर हर एक एक घंटे पर सेवन करने से निमोनिया रोग ठीक होता है। दूसरा है नीम के पत्तों का रस हल्का गर्म करके छाती पर मालिश करने से फेफड़ों की सूजन दूर होती है। तीसरा उपचार, बच्चों के गले और छाती में गड़गड़ाहट होने पर लाल अड़ूसा के पत्तों का रस 10 से 20 बूंद लेकर छोटी पीपल में मिलाकर लें और शहद के साथ चार से छः घंटे के अंतर पर सेवन करें। इससे छाती में जमा कफ निकल जाता है और फुफ्फुस, जिसे हम फेफड़ों की सूजन कहते हैं, वह दूर होती है। चौथा उपाय है, निमोनिया रोग में रोगी के शरीर की पाचन क्रिया प्रभावित होती है, इसलिए सीने तथा पसलियों पर शुद्ध शहद की मालिश करना चाहिए और थोड़े से शहद गुनगुने पानी में डालकर पिलाना चाहिए। पांचवा उपाय, आंवला, जीरा, पीपल, कौंच के बीज और हरड़ को लेकर कूट पीसकर चूर्ण बना लें और यह चूर्ण शहद के साथ सुबह शाम सेवन करें। इससे फुफ्फुस प्रदाह भी ठीक होता है। छठा उपाय है, गाय के मूत्र में नमक मिलाकर आधा आधा चम्मच सुबह शाम रोगी को पिलाने से निमोनिया रोग पूरी तरह ठीक होता है। सातवां उपाय है, पाँच मिलीलीटर लहसुन का रस तथा 20 ग्राम शहद को एक साथ मिलाकर दिन में तीन बार खाने से या चटाने से फेफड़ों की सूजन पूरी तरह दूर हो जाती है। और एक चम्मच लहसुन का रस गर्म पानी में डालकर बच्चे को पिलाने से निमोनिया का रोग पूरी तरह ठीक होता है। आठवां उपाय है, कपूर को चार गुने सरसों के तेल में मिलाकर पसलियों की मालिश करने से पसलियाँ का दर्द ठीक होता है। नौवां उपाय है, अदरक और तुलसी का रस एक एक चम्मच लेकर शहद के साथ सेवन करने से फुफ्फुस से प्रदाह दूर होता है। अदरक रस में एक या दो वर्ष पुराना घी व कपूर मिलाकर गर्म कर छाती पर मालिश करने से निमोनिया में बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। दसवां उपाय है, बीस तुलसी के हरे पत्ते, पाँच काली मिर्च, तीन लौंग, दो चुटकी हल्दी और एक गांठ अदरक, इन सभी को लेकर एक कप पानी में उबालें और जब पानी आधा कप बचा रह जाए तो इसे छान कर दिन में दो बार पिएं। इस तरह का यह काढ़ा लगभग दस दिनों तक सुबह शाम सेवन करने से फुफ्फुस प्रदाह पूरी तरह ठीक होता है। तो दोस्तों, ये सभी उपाय निमोनिया के लिए कारगर हैं। आप इनमें से किसी एक का भी इस्तेमाल कर निमोनिया से पूरी तरह निजात पा सकते हैं। तो दोस्तों, आपको हमारे वीडियो कैसे लगे? वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक करें, शेयर करें और यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप उसे कमेंट द्वारा ज़रूर पूछें। मैं जल्द ही रिप्लाई करने की कोशिश करूँगी। धन्यवाद।